नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है MD2 READER PUBLICATION। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे हरियाणा के अंदर जो बेरोजगारी भत्ता, जो बे-, मासिक बेरोजगारी भत्ता दिया जाता है, फिर सक्षम युवाओं को जो ग्रेजुएट को तीन हज़ार रुपये दिए, माफ़ कीजिए पोस्ट ग्रेजुएट को तीन हज़ार रुपये दिए जाते हैं और ग्रेजुएट को पंद्रह सौ रुपये दिए जाते हैं और प्लस टू पास साथियों को नौ सौ रुपये मासिक भत्ता दिया जाता है। उस पर जो, अ, हरियाणा के डिप्टी सीएम हैं दुष्यंत चौटाला जी, चुनाव से पहले उन्होंने कॉमन मिनिमम प्रोग्राम कही है या फिर जो अपना मैनिफेस्टो था, घोषणा पत्र था, संकल्प पत्र था, उसमें बोला था कि भाई अगर हमारी सरकार आती है तो हम मिनिमम बारह हज़ार रुपये भत्ता यहाँ पर बेरोजगारी भत्ता करने जा रहे हैं। ऐसा हरियाणा के डिप्टी सीएम ने चुनाव से पहले कहा था। अब इसके ऊपर जो इनेलो के विधायक अभय चौटाला जी, उन्होंने कटाक्ष करते हुए कहा है कि भाई कहाँ गई वो चीज़ें आप कह रहे थे, वो कहाँ गए वो दावे, वो गलियाँ जो आप कह रहे थे कि ऐसे कर देंगे वैसे कर देंगे, कर कुछ नहीं रहे, धरातल पे जीरो है जी, माइनस है, कुछ नहीं हो रहा है, नथिंग। तो पूरी खबर क्या है इस वीडियो में दोस्तों डिटेल से आपको बताऊंगा। अगर सक्षम वाले युवा चाहते हैं कि आपको पत-, बढ़कर भत्ता मिले, आपको पोस्ट ग्रेजुएट चाहते हैं नौ हज़ार से बारह हज़ार रुपये मंथली मिले, मिल सकते हैं। एकजुट हुए, इकट्ठा हुई अभय चौटाला से मिली। सत्रह तारीख को आपका बजट सत्र है, वहाँ पर आपके लिए पॉजिटिव खबरें निकल कर सामने आ सकती हैं, लेकिन आपके पास सिर्फ और सिर्फ टेन डेज हैं इसमें काम करने के लिए। इनेलो विधायक ने उठाए गठबंधन सरकार पर सवाल, कहा गया बेरोजगारों को मासिक भत्ता देने का दावा। कहाँ गया बेरोजगारों को मासिक भत्ता देने का दावा? अभय इनेलो नेता अभय सिंह चौटाला ने गठबंधन सरकार को लेकर सवाल उठाने शुरू कर दिए हैं। उन्होंने कहा कि प्रदेश में बेरोजगारों या बेरोजगारी की जो समस्या है पिछले दस साल में लगातार बढ़ रही है। अब पिछले पैंतालीस सालों में रोजगार देने का स्तर सबसे नीचे। यहाँ युवाओं की उम्मीद थी कि नई सरकार बनने पर रोजगार के अवसर बढ़ेंगे और प्रदेश की गठबंधन सरकार में शामिल पार्टियों का आगाज था कि रोजगार मेरा अधिकार अधिनियम बनाया जाएगा, रोजगार मेरा अधिकार अधिनियम बनाया जाएगा। साथ ही प्रदेश में पचहत्तर प्रतिशत नौकरियों हरियाणा के लोगों के लिए आरक्षित की जाएंगी। भाजपा जजपा ने अपने अपने चुनावी घोषणा पत्रों से यह भी आश्वस्त किया था कि जब तक रोजगार नहीं मिलता बेरोजगारों को ग्यारह हजार रुपये मासिक भत्ता दिया जाए। कितना? ग्यारह हजार रुपये। लेकिन दुख की बात है कि ताज़ा आंकड़ों के मुताबिक रोजगार बढ़ने की बजाय सात प्रमुख सेक्टरों में जिनमें रोजगार की ज़्यादा संभावनाएं होती हैं, वहां रोजगार के अवसर घटे हैं। इनेलो नेता ने बताया कि आज भी सरकारी क्षेत्र में वर्तमान में जो पद विभिन्न विभागों में खाली पड़े हैं या खाली हैं, उन पर भर्तियां नहीं की जा रही हैं। शिक्षा विभाग में आज भी लगभग तीस हज़ार रिक्तियां हैं, इनमें से बारह हज़ार पीजीटी के पद खाली हैं, जिससे एक तरफ शिक्षा के गुणवत्ता गुणात्मक सुधार के दावों की पोल खुलती है, वहीं एसटेट पास किए हुए लाखों युवा बेरोजगार घूम रहे हैं। हरियाणा में चौबीस सौ तेईस माध्यमिक वरिष्ठ माध्यमिक स्कूल हैं, जिनमें से लगभग आधे स्कूलों में मुख्याध्यापक प्रिंसिपल के पद खाली पड़े हैं।
यह पद पदोन्नति द्वारा ही भरे जाने, फिर भी नियुक्तियां नहीं हो रही हैं, जिससे सहज ही अनुमान लगाया जा सकता है कि हरियाणा सरकार शिक्षा के गुणात्मक सुधार पर कितनी गंभीर है। किसी भी संस्थान की कार्यप्रणाली उसके मुखिया की नेतृत्व क्षमता तथा निगरानी पर निर्भर करती है, लेकिन जहां मुखिया ही न हो वहां संस्थान की कार्यकुशलता और गुणात्मक सुधार की कल्पना कैसे की जा सकती है। सरकार दावे तो बहुत करती है, परंतु हकीकत कुछ और ही बयां करती है। मैं अभय चौटाला की इस पूरे बयान से बिल्कुल शत प्रतिशत सहमत हूँ। आप कितने प्रतिशत सहमत है कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें, क्योंकि देखिए दोस्तों, इन्होंने कहा कि भ्रष्टाचार मुक्त सरकार है। पिछले कुछ दिनों की आप रोज़ की अगर अपडेट उठा के देखेंगे तो वो भ्रष्टाचार मुक्त की पोल खुलती ही नजर आ रही है। इन्होंने कॉमन, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के तहत सभी समस्याओं का निवारण करने के लिए कहा, रिजल्ट आपके सामने। सामने। इन्होंने बुढ़ापा पेंशन को बढ़ाने की बात की, रिजल्ट आपके सामने है। इन्होंने बेरोजगारी भत्ता ग्यारह हज़ार करने की बात की, रिजल्ट आपके सामने है। इन्होंने पचास किलोमीटर के दायरे के अंदर एग्जाम सेंटर करने की बात की, रिजल्ट आपके सामने है। स्टेट को छोड़कर IT instructor के तीन सौ तीन सौ किलोमीटर एग्जाम सेंटर थे, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें भी जो अपकमिंग एच एस एस सी के एग्जाम होंगे वहाँ से भी पता चल जाएगा, ठीक है। और अभी कुछ दिन पहले अपडेट आई थी कि भी अगर आप एग्जाम इंटरव्यू या डीवी के लिए जाएंगे तो आपको हरियाणा रोडवेज की बसों में किराया नहीं देना पड़ेगा, उसकी भी बहुत जल्द पोल यहाँ पर खुल जाएगी जैसे ही कुछ एग्जाम हरियाणा के अंदर आता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। Keep watching, keep supporting your own YouTube channel MD2 Reader publication. Thank you very much.